Hello friends, good morning all of you. Shekhawati defence academy Chirawa की लाइव क्लासेस में एक बार फिर आपका हार्दिक स्वागत है। एक बार थोड़ा लाइट कर लाइट, ओके। तो <clears throat> बच्चों, हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक के बारे में बातचीत कर रहे थे, आ, तो उसी कड़ी में अपन आगे बढ़ते हैं और कुछ इलेक्ट्रोस्टैटिक के बारे में और छोटी मोटी बातें करते हैं, ठीक है, और फिर कुछ क्वेश्चंस अपन करेंगे। चलिए जी बच्चों, तो कल तक अपन ने फ्लक्स के बारे में, गाउस लॉ के बारे में, उसके एप्लीकेशंस वगैरह इनके बारे में और कुछ क्वेश्चंस वगैरह किए थे, ठीक है। आज अपन बातचीत करते हैं बच्चों इसी के अंदर आगे टॉपिक, अगर आपके पास कोई कंडक्टिंग सरफेस गिवन हो, ठीक है ना, चार्ज्ड कंडक्टिंग सरफेस गिवन हो, कैसी हो, चार्ज्ड कंडक्टिंग सरफेस, इस तरह से। तो इस चार्ज्ड कंडक्टिंग सरफेस पे जो फोर्स है, इलेक्ट्रिक फोर्स, वो कितना होगा, इलेक्ट्रिक प्रेशर कितना होगा, उसके बारे में बातचीत करते हैं। तो बच्चों सीधा सीधा फोर्स का जो फॉर्मूला होता है वो आपको ध्यान में रखना है कि फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है इस चार्ज कंडक्टिंग सरफेस पे, क्योंकि देखो पहले अपन है ना, यहाँ पे ये क्या है कि यूनिफॉर्मली चार्ज, इसलिए एक स्मॉल एलिमेंटल पोर्शन लेते हैं। तो पहले डी एफ आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा और फिर एफ कैलकुलेट करने के लिए उसका इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। तो ये होता है F is equal to integration of D F is equal to, ये होता है sigma square upon two epsilon naught D A. ये फोर्स की वैल्यू होती है बच्चों, किस पे, एक charged conducting, uniformly charged conducting surface पे, ठीक है। यहीं से एक फॉर्मूला आता है बच्चों प्रेशर का, तो D F upon D A जब अपन करते हैं, ए का जब डिवाइड करते हैं तो वो आता है sigma square upon two epsilon naught, और इसको बोलते हैं इलेक्ट्रिक प्रेशर पी ई, ठीक है। तो ये फॉर्मूले भी आपको सीधे सीधे ध्यान में रखने हैं, सीधे सीधे आपसे पूछ ले फॉर्मूले, तो इस तरह से आप बता सकते हैं। सिग्मा की जगह अपन जो है ई के फॉर्म में भी इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। हमें पता है कंडक्टिंग सरफेस की वजह से इंटेंसिटी होती है E is equal to sigma upon epsilon naught, ठीक है। अगर ये वैल्यू यहाँ से सिग्मा की वैल्यू कैलकुलेट करें तो सिग्मा is equal to क्या हो जाएगा, ई इंटू एप्सिलॉन not. ये अपन कर रहे हैं force on charged conducting surface, Hindi में बता रहा हूँ अभी, यानी कि एक आवेशित, एक समावेशित कह सकते हैं अपन, समावेशित चालक की सतह पर बल और दाब के बारे में बातचीत कर रहे हैं। बल आएगा तो दाब ऑटोमेटिकली आ ही जाएगा। तो ई की value sigma upon epsilon naught होती है, यहाँ से सिग्मा इज इक्वल टू अपन कर सकते हैं ई एप्सिलॉन नॉट। जब ये वैल्यू अपन पुट करेंगे ना बच्चों, तो एफ इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन ऑफ सिग्मा, सिग्मा की जगह अपन वैल्यू पुट कर सकते हैं ई स्क्वायर एक बटा दो, इसकी जगह अपन बात कर सकते हैं E square epsilon naught square sigma की जगह अपॉन टू तो आ ही गया था, sorry epsilon naught, epsilon naught से एप्सिलॉन नॉट कैंसिल हो जाएगा और डी ए तो आ ही रहा है डी ए। तो यहाँ से एफ की वैल्यू क्या हो जाएगी भाई, एफ की वैल्यू जाएगी half epsilon naught E square D, ठीक है। तो इस तरह से भी अपन फोर्स को डिफाइन कर सकते हैं। सीधा सीधा फॉर्मूला आपको ध्यान में रखना है, कई बार सीधा फॉर्मूला भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। फिर इसी के अंदर और अपन डिस्कस करते हैं बच्चों equilibrium of soap bubble, equilibrium of soap bubble यानी कि साबुन साबुन के बुलबुले की साम्यावस्था, बुलबुले की साम्यावस्था। अब बच्चों जो साबुन का बुलबुला होता है उसमें दो लेयर होती है और उन दो लेयर की वजह से उस पर जो पृष्ठ तनाव, उसके पृष्ठ तनाव की वजह से जो दाब आदि के लगता है, यानी कि एक्सेसिव प्रेशर लगता है ड्यू टू सरफेस टेंशन, वो क्या होता है, वो होता है P excessive is equal to four T upon small R, ठीक है। और अगर बात करें इलेक्ट्रिक प्रेशर की, तो इलेक्ट्रिक प्रेशर क्या होता है, अभी अभी देखा था अपने sigma square upon two epsilon naught. Equilibrium में क्या होता है बच्चों, नेट जो प्रेशर होता है उसकी वैल्यू जीरो होती है। नेट प्रेशर की वैल्यू जीरो होने की स्थिति में पी एक्सेसिव जो है वो पी ई के बराबर हो जाता है, है ना। तो उस कंडीशन में फोर टी अपॉन स्मॉल आर जो है वो बराबर हो जाता है किसके, sigma square upon two epsilon naught के। ये कुछ फॉर्मूले हैं कि आपको सीधे सीधे ध्यान में रखने हैं, आपने पढ़े होंगे, नहीं पढ़े हैं तो बच्चा सीधे सीधे ये फॉर्मूले आप लर्न कर लीजिए। यहाँ से आपसे कुछ भी पूछ ले, सिग्मा पूछ ले, आपको टी पूछ ले, आर पूछ ले, चार्ज पूछ ले, तो सिग्मा की जगह क्यू अपॉन ए कर देंगे, है ना। इस तरह से अपन जो है कैलकुलेशंस कर लेंगे इसकी, ठीक है। अब अपन बात करते हैं बच्चों पोटेंशियल के बारे में। किसके बारे में? पोटेंशियल के बारे में, electric potential, electrical potential. Okay बच्चों, <clears throat> इससे पहले तो सारी चीज़ें सीधे सीधे फॉर्मूला बेस दी। अब जो है अपने को यहाँ से नया टॉपिक समझना है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होता है। Very very good morning all of you. S K Sharma good morning भाई। ओके।
Rameshwar Nishad good morning. फटाफट लाइव आ जाइए बच्चों। ओके, और इस वीडियो को, इस क्लास को जो है अपने अपने ग्रुप में शेयर कर दीजिए। नरेंद्र चौधरी गुड मॉर्निंग भाई, Prince Kumar good morning, okay very very good morning. Satish Pal Khambagani, Altaf Khan good morning भाई, Ajit Chauhan good morning, good morning all of you. Okay Jat Sarkar Ram Ram भाई। चलो जी आगे बढ़े फिर। Okay good morning Ram Singh ji. चलिए जी Sarita Payal good morning, Anoop Yadav good morning. चलिए जी आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। Good morning all of you. Okay बच्चों, आज अपन बात करते हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के बारे में। बहुत ही प्यारा सा टॉपिक है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। देखो बच्चों, पोटेंशियल की बात करें तो ध्यान दीजिएगा, Physics के अंदर पोटेंशियल नाम की कोई चीज़ डिफाइन नहीं होती है, है ना। अब आप कहेंगे ये क्या बात कर रहे हो सर? हाँ बिल्कुल सही कह रहा हूँ बच्चों, पोटेंशियल नाम की कोई चीज़ डिफाइन नहीं होती है, पोटेंशियल डिफरेंस डिफाइन होता है। एक्चुअल में क्या डिफाइन होता है? पोटेंशियल डिफरेंस। समझते जाना बात को, पोटेंशियल डिफरेंस जो होता है वो डिफाइन होता है। पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब चेंज इन पोटेंशियल, ठीक है। वही सिंपल सी डेफिनेशन आपने टेंथ क्लास के अंदर पढ़ी होगी कि मान लो यहाँ पे कोई ए पॉइंट है, यहाँ पे कोई बी पॉइंट है इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर, और इस बी पॉइंट से किसी टेस्ट चार्ज क्यू नोट को बी से ए तक लेकर के आना है, ठीक है। इस टेस्ट चार्ज क्यू नोट को बी से ए तक लाना है, और बी से ए तक लाएंगे तो यहाँ पे कुछ ना कुछ वर्क डन होगा, work done by external agent होगा। कहां से कहां तक? बी से ए तक। किसको लाएं? टेस्ट चार्ज क्यू नोट को। तो किसी टेस्ट चार्ज क्यू नोट को इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर किसी एक पॉइंट बी से किसी दूसरे पॉइंट ए तक लाने में अगर वर्क डन कितना हो, work done by external agent B to A W external हो, तो उस कंडीशन में W एक्सटर्नल और जो टेस्ट चार्ज क्यू नोट होता है उसका जो रेशियो होता है उस रेशियो को ही दोनों बिंदुओं के मध्य का विद्युत विभवांतर या पोटेंशियल डिफरेंस कहते हैं। लेकिन एक कंडीशन यहां पे आपको ध्यान में रखनी है, वो क्या है वो बताता हूं। तो ये किसके इक्वल होगा? ये होगा potential difference between the two points. ये जो दो पॉइंट आपको दिए हुए हैं इनके बीच में विद्युत विभवांतर, पोटेंशियल डिफरेंस। अब बच्चों डिफरेंस क्या होता है? डिफरेंस होता है अंतिम माइनस प्रारंभिक। प्रारंभिक बिंदु कौन सा था? बी। अंतिम कौन सा? ए। अरे भाई बी से ए तक लेके जा रहे हैं टेस्ट चार्ज को, तो प्रारंभिक बिंदु कौन सा हो गया? बी। अंतिम बिंदु कौन सा हो गया? ए। यानी कि डिफरेंस क्या होगा? V A minus V B, capital V से डिनोट करते हैं, तो V A minus V B हो जाएगा। ये होता है पोटेंशियल डिफरेंस। क्या डेफिनेशन होती है? Work done by external agent, work done by external agent in moving a test charge Q naught from a point B to another point A.
is W external, then the ratio of W external and charge, test charge Q naught is known as potential difference between the two points। यानी कि यदि किसी परीक्षण आवेश Q naught को विद्युत क्षेत्र के किसी एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक बाह्य अभिकर्मक द्वारा किया गया कार्य W एक्सटर्नल हो, तो W एक्सटर्नल और टेस्ट चार्ज यानी कि परीक्षण आवेश Q naught बाह्य बल बाह्य बल द्वारा किया गया कार्य या बाह्य अभिकर्मक द्वारा किए गए कार्य और परीक्षण आवेश Q naught के अनुपात को ही क्या बोलते हैं, उन दोनों बिंदुओं के मध्य का विद्युत विभवांतर कहते हैं। लेकिन एक कंडीशन यहां पे ध्यान रखना है, with no change in speed और kinetic energy of Q naught, यानी कि ये जो टेस्ट चार्ज है ना, ये जो टेस्ट चार्ज है ना, इस टेस्ट चार्ज यानी कि परीक्षण आवेश की स्पीड, स्पीड का मतलब इसकी चाल या गतिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा हाफ एम वी स्क्वायर चाल से डिफाइन होती है, तो चाल या गतिज ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए। क्या मतलब हुआ इसका? मतलब हुआ बच्चों डेफिनेशन पे आओ, परिभाषा पे आओ। परिभाषा क्या कहती है आपसे? परिभाषा कहती है कि इस क्यू नॉट को बी से ए तक लाने में जो बाह्य अभिकर्मक द्वारा किया गया कार्य हो, केवल वो काउंट होगा यहाँ पे। अब बच्चों अगर इस परीक्षण आवेश क्यू नॉट की भी कुछ ना कुछ स्पीड होगी या स्पीड में चेंज होगा, स्पीड में अगर चेंज होगा तो स्पीड यानी कि चाल में चेंज होने से गतिज ऊर्जा में परिवर्तन होगा, और गतिज ऊर्जा में परिवर्तन होगा तो हमें पता है कार्य ऊर्जा प्रमेय हमें क्या कहता है, कार्य ऊर्जा प्रमेय कहता है कि गतिज ऊर्जा में परिवर्तन किसके रूप में संचित होता है, कार्य के रूप में, यानी कि इस क्यू नॉट द्वारा भी कुछ ना कुछ कार्य संपन्न हो जाएगा। इसका मतलब ओवरऑल जो कार्य है वो चेंज हो जाएगा, ओवरऑल कार्य चेंज हो जाएगा, तो ये परिभाषा क्या हो जाएगी, परिवर्तित हो जाएगी। बात समझ में आ रही है मेरी? ध्यान से समझते जाना बच्चों, कॉन्सेप्ट है इसके पीछे, ठीक है। बहुत ही आसान सा कि किसी परीक्षण आवेश क्यू नॉट को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक बाह्य अभिकर्मक यानी कि एक्सटर्नल एजेंट द्वारा वर्क डन जो है वो W external B to A, B से ए तक लेके जा रहे, बी टू ए हो, तो work done by external agent यानी कि बाह्य अभिकर्मक द्वारा किसी परीक्षण आवेश को बी से ए तक ले जाने में कार्य बाह्य W बाह्य हो, यहाँ पे बाह्य हो जाएगा, बट और W बाह्य और जो परीक्षण आवेश है क्यू नॉट, इन दोनों का जो अनुपात होता है उस अनुपात को ही दोनों बिंदुओं के मध्य का विद्युत विभवांतर, दोनों बिंदुओं के मध्य का विद्युत विभवांतर, विभवांतर यानी कि अंतिम विभव माइनस प्रारंभिक विभव, बी से ए तक लेके आ रहे हैं तो अंतिम कौन सा हो गया वी ए और प्रारंभिक कौन सा हो गया वीबी, तो वी ए माइनस वीबी, ये परिभाषा होती है। लेकिन आपको इसके अंदर ये लाइन जोड़नी है कि with no change in speed और kinetic energy of Q naught, ताकि क्यू नॉट के खुद के द्वारा कोई कार्य संपन्न नहीं हो, बाह्य अभिकर्मक द्वारा कार्य ही यहाँ पे इंक्लूड होना चाहिए। बात समझ में आई? ओके, यहीं से अपन परिभाषित करते हैं बच्चों किसको, विद्युत पोटेंशियल, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को, यानी कि विद्युत विभव को।
अब बच्चों मैंने जैसे आपको लेक्चर के शुरू में ही बताया था कि विद्युत विभव नाम की कोई राशि नहीं होती है, है ना, विद्युत इलेक्ट्रिक पोटेंशियल नाम की कोई क्वांटिटी Physics में डिफाइन नहीं होती है, अपने डिफाइन होती है पोटेंशियल डिफरेंस जो अपने डिफाइन कर लिया। तो बच्चों पोटेंशियल डिफरेंस की हेल्प से अपन जो है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को डिफाइन कर सकते हैं। देखो कैसे, देखो मान लो यहाँ पे दो एजम्पशन आपको करने पड़ेंगे। पहला एजम्पशन, पहला आपको मानना पड़ेगा, यहाँ पे मानना क्या पड़ेगा कि जैसे आप यहां से B से A तक टेस्ट चार्ज क्यू नोट को लेके आ रहे थे, तो इस पॉइंट B को यहां पे नहीं मान करके कहां पे मानना पड़ेगा, अनंत पर। B को अनंत पे मानना पड़ेगा और अनंत से जो है टेस्ट चार्ज को लेके आना पड़ेगा इस पॉइंट A तक। इस पॉइंट A तक अनंत से टेस्ट चार्ज को लाने में अगर work done by external agent यानी कि बाह्य अभिकर्मक द्वारा किया गया कार्य, किसको, टेस्ट चार्ज क्यू नोट को कहां से, अनंत से बिंदु ए तक लाने में किया गया कार्य अगर W external infinity to A हो तो कार्य W एक्सटर्नल और जो टेस्ट चार्ज क्यू नोट है उन दोनों का जो अनुपात होगा वही क्या कहलाएगा, वही इन दोनों बिंदुओं के मध्य का विद्युत विभवांतर कहलाएगा। यानी कि ये हो जाएगा, देखो प्रारंभिक अब अनंत हो गया और अंतिम क्या हो गया ए, यानी कि वी ए माइनस वी अनंत। अब बच्चों एक चीज ध्यान देना, यहाँ पे जो एजम्पशन मैंने कहा ना, दो एजम्पशन मानने हैं। पहला एजम्पशन तो ये है कि इस टेस्ट चार्ज क्यू नोट को बी से नहीं अब इंफिनिटी से लाना है, पहली बात। दूसरी बात, इंफिनिटी पे जो पोटेंशियल है वी इंफिनिटी वो कितना मानना है, वो मानना पड़ेगा, इसका कोई प्रूफ नहीं है, ये मानना पड़ेगा, ये एजम्पशन है। जबरदस्ती डिफाइन करने के लिए इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को, विद्युत विभव को जबरदस्ती के सौदे पर परिभाषित करने के लिए मैंने कहा विद्युत विभव नाम की कोई चीज होती ही नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आपको परिभाषित करना हो एक पॉइंट पर विभव को तो आपको दो एजम्पशन मानने पड़ेंगे। एक बिंदु बी को कहां पे, अनंत पे मानना पड़ेगा, पहला एजम्पशन जैसे अपने माना इसमें देखो है ना, और दूसरा एजम्पशन क्या मानना पड़ेगा कि अनंत पे विभव कितना होता है, जीरो। इसका कोई प्रूफ नहीं है लेकिन आपको ये मानना पड़ेगा बच्चों, है ना, इसको परिभाषित करने के लिए। तो यहां से आपके पास क्या आ जाएगा बेटा, वी ए की जगह वी ए माइनस वी अनंत का मान जीरो, तो ये जीरो हो गया। देखो ए के बिंदु पे विभव बच गया कि नहीं बच गया, वो कितना हो जाएगा डब्ल्यू एक्सटर्नल अनंत से लेके ए तक बटा हुआ क्यू नोट। आपने पढ़ा होगा, लेकिन इसके अंदर भी ये ऐड करना है विद नो चेंज, यानी कि इसकी speed with no change in speed और kinetic energy of Q naught, यानी कि जो परीक्षण आवेश क्यू नोट है इसकी स्पीड, स्पीड का मतलब हो गया चाल, या इसकी और या गतिज ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए। समझते जाइए आप लोग, बिल्कुल सारी चीजें आपके क्लियर कट एकदम समझ में आएगी, टेंशन लेने की जरूरत नहीं। Very very good morning all of you भाई।
ओके, समझ में आ रहा है बेटा सबको? ओके, कोई प्रॉब्लम हो, कोई कंफ्यूजन हो तो आप लोग जो है कमेंट करिए, मैं वापस बताऊंगा अगर कोई कंफ्यूजन हो तो। अनूप कुमार समझ में आ रहा है, शाबाश। ओके चलिए बच्चों, कोई भी किसी को भी प्रॉब्लम हो ये पूरी कहानी में विद्युत विभव और विद्युत विभवांतर की परिभाषा में, तो आप मुझे बताइए, मैं आपके कंफ्यूजन्स दूर करने की कोशिश करूंगा बच्चों। हिंदी में बताएं। ओके ओके बेटा दीपेंद्र हिंदी में भी बता रहे हैं, इंग्लिश में भी बता रहे हैं, ठीक है। चलिए हिंदी इंग्लिश के आपको प्रॉब्लम नहीं आने दूंगा। ओके नरेंद्र चौधरी कहते हैं रिपीट करने के लिए, ठीक है भाई नरेंद्र, देखो वापस रिपीट कर देते हैं एक बार, है ना। ओके देखो नरेंद्र, मैंने परिभाषा क्या बताई बेटा, मैंने आपको कहा कि मान लीजिए आपके पास कोई दो बिंदु है ए और बी, है ना, ठीक है। विद्युत विभवांतर की परिभाषा मैं बता रहा हूं आपको। तो विद्युत विभवांतर की परिभाषा क्या कहते हैं, हिंदी में बता रहा हूं कि किसी परीक्षण आवेश क्यू नोट को विद्युत क्षेत्र के अंदर एक बिंदु बी से दूसरे बिंदु ए तक लाने में बाह्य अभिकर्मक द्वारा किया गया कार्य यदि W एक्सटर्नल हो, W बाह्य हो, कहां से कहां तक, B से A तक लाने में, तो बेटा बाह्य अभिकर्मक द्वारा किए गए कार्य और परीक्षण आवेश क्यू नोट के अनुपात को ही उन दोनों बिंदुओं के मध्य का विद्युत विभवांतर। यहाँ पे ये चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है कि V A minus V B करेंगे या V B minus V A करेंगे। बच्चों विभवांतर है और अंतर का मतलब होता है अंतिम माइनस प्रारंभिक। तो बेटा यहाँ पे अंतिम बिंदु कौन सा है, ए, ए तक ला रहे हैं ना, कहां से शुरू किया था, बी से, तो ये होगा V A minus V B. लेकिन यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि जब इस परीक्षण आवेश को लेकर के आएंगे तो इस परीक्षण आवेश की चाल में या इसकी गतिज ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए, आशीष पाल ने पूछा है, वैसे तो मैंने बता दिया था, मैं वापस बता देता हूं आशीष। इसलिए नहीं होना चाहिए क्योंकि बेटा परिभाषा में है कि जो कार्य है वो केवल बाह्य अभिकर्मक द्वारा होना चाहिए, है ना। लेकिन अगर इसकी स्पीड में, इसकी चाल में परिवर्तन होगा ना बेटा, तो चाल में परिवर्तन होगा तो गतिज ऊर्जा होगी, है ना, गतिज ऊर्जा में परिवर्तन होगा, क्योंकि हमें पता है गतिज ऊर्जा क्या होती है, हाफ एम वी स्क्वायर। अगर चाल नियत रहेगी तो गतिज ऊर्जा भी नियत रहेगी, गतिज ऊर्जा नियत रहेगी तो गतिज ऊर्जा में परिवर्तन कितना हो जाएगा, जीरो। गतिज ऊर्जा में परिवर्तन जीरो होगा तो इस परीक्षण आवेश क्यू नॉट के खुद के द्वारा किया गया कार्य कितना होगा, जीरो जो होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे कार्य ओनली कौन सा काम आना चाहिए, बाह्य अभिकर्मक द्वारा कार्य ही आना चाहिए। समझ में आ रही है बात? ओके आशीष पाल, आपको समझ में आई बेटा? चलिए जी ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अंशुल समझ में आया बेटा? हाँ, चार्ज आगे कैसे आएगा, चार्ज आगे आएगा, work done by external agent करना पड़ेगा बच्चों यहाँ पे, है ना, बाह्य अभिकर्मक द्वारा। अब यहाँ पे करना क्या है, देखो होता क्या है, इस टेस्ट चार्ज को लेकर के आएंगे ना, अब टेस्ट चार्ज को यहां से यहां तक लाना तो पॉसिबल नहीं है। अब क्या करेंगे, इस टेस्ट चार्ज को यहां से यहां तक, यहां से लेके जाएंगे अपन, बी से अनंत लेके जाएंगे। क्यों? क्योंकि अनंत से बी तक ला, अनंत से ए तक लाना इसलिए पॉसिबल नहीं है क्योंकि यहां पे इस टेस्ट चार्ज का कोई लिमिटेशन नहीं है, कोई इसका बेस नहीं है, कोई इसका ठिकाना नहीं है, ठीक है ना, इसका कोई सर्टेन पोजीशन वेक्टर नहीं है। तो इसलिए अपन क्या करेंगे, उल्टा सिस्टम करेंगे। अपन क्या करेंगे, यहां से टेस्ट चार्ज क्यू नोट को ए से अनंत तक लेकर के जाएंगे, क्योंकि ए पे अगर चार्ज हो आपका तो उसका एक ठिकाना है कि भाई ए पे है, उसका कोई पोजीशन होगा, स्पेसिफिक पोजीशन अपन आर वेक्टर मानते हैं। तो यहां से यहां तक लेके जाने में वर्क डन अपन कैलकुलेट कर सकते हैं। फिर हमें पता है कि यहां पे ये जो विद्युत बल होता है ये कंजर्वेटिव फोर्स होता है, है ना। तो work done by conservative force जो होता है उसमें कार्य जो होता है वो पथ पर निर्भर नहीं करता, तो और एक कंप्लीट सर्किल में किया गया कार्य जो होता है वो जीरो होता है। यानी कि यहां से यहां तक लाने में work done by external agent और यहां से यहां तक लाने में work done by conservative force, तो दोनों के दोनों जो फोर्स होंगे work done by external agent वो होगा माइनस का डब्ल्यू बाई कंजर्वेटिव फोर्स, और कंजर्वेटिव फोर्स यहाँ पे कौन सा है, इलेक्ट्रिक फोर्स। तो अपन क्या करेंगे, इलेक्ट्रिक फोर्स कैलकुलेट करेंगे और उसका नेगेटिव कर देंगे, तो अपने पास क्या हो जाएगा, इस तरह से जो है आपके पास work done by external agent आ जाएगा। अब यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे बच्चों जब इसको अपन लेके जाएंगे तो देखो यहाँ पे मान लो कोई इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो इस इलेक्ट्रिक फील्ड का ये चार्ज इसको तो क्या करेगा, रिपेल करेगा, तो ये तो भागेगा, भागेगा तो इस साइड में आपके क्या लगेगा, इस पे इलेक्ट्रिक फोर्स लगेगा। अब इलेक्ट्रिक फोर्स और एक्सटर्नल फोर्स जो है ना वो लगभग लगभग बराबर होंगे, खाली थोड़ा सा चेंज होगा, यानी कि थोड़ा सा ये थोड़ा सा ज्यादा होगा work done by external force, यानी एक्सटर्नल फोर्स की वैल्यू थोड़ी सी ज्यादा होगी ताकि ये धीरे धीरे जो है इधर खिसक सके, या इलेक्ट्रिक फोर्स की वैल्यू ज्यादा होगी ताकि ये थोड़ा धीरे धीरे यानी कि इसकी स्पीड में परिवर्तन किए बिना ये आगे खिसक सके, ठीक है ना। ये तो पूरा एक इसका मैकेनिज्म है बच्चों। जब अपन है ना पूरे डेरिवेशन पढ़ते हैं या पूरी थ्योरी पढ़ते हैं अपन इलेवन ट्वेल्थ क्लास में, ट्वेल्थ क्लास में, इलेवंथ क्लास में अपन पढ़ते हैं ग्रेविटेशनल पोटेंशियल के बारे में और ट्वेल्थ क्लास के अंदर पढ़ते हैं इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल के बारे में, तब इसको डिटेल से बताया जाता है। फिलहाल आप इतना समझ लीजिए कि इसकी काइनेटिक एनर्जी में या स्पीड में कोई चेंज नहीं होना चाहिए। समझ में आ रही है बातें? चलिए जी, ओके बच्चों आगे बढ़े। ओके बच्चों सबको समझ में आ रहा है, वेरी गुड। ओके आगे बढ़ते हैं। तो ये बात थी पोटेंशियल के बारे में। प्यारे प्यारे बच्चों यहां से अपन जो है पोटेंशियल की डायमेंशन बता सकते हैं। हमने देखा कि पोटेंशियल होता है वर्क डन अपॉन चार्ज, यही होता है कुल मिला के। वर्क डन की यूनिट क्या होती है, ऐसा ही यूनिट की बात करें तो वर्क डन की यूनिट होती है जूल और चार्ज की होती है कुलाम। तो जूल अपॉन कुलाम जो होता है वो होता है वोल्ट। वो क्या होता है बेटा? वोल्ट। तो इसकी जो यूनिट होती है वो वोल्ट होती है, जिसको जूल अपॉन कुलाम भी बोल सकते हैं। इसकी डायमेंशन के बारे में बात करें ना बच्चों, तो डायमेंशन क्या होगा बेटा? डायमेंशन होती है इसकी, देखो वर्क डन की dimension M one L two T minus two बटे हुए चार्ज की होती है ए वन टी वन। ठीक है, ये सिंपल चीजें जरूर है, लेकिन कई बार क्या होती है अपने को दिमाग में क्लिक नहीं करती है, तो ये भी आपको ध्यान में होना चाहिए। इसको अरेंज करके लिखेंगे तो ये हो जाएगा M one L two T minus three A minus one. Okay बच्चा, एक एक चीज आपको समझ में आने वाली है, टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है आपको, ठीक है। ओके, आगे बढ़े बच्चों, आगे बढ़ते हैं। चलिए जी, आगे बातचीत करते हैं आ, किसी बिंदु पर विद्युत विभव और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के मध्य संबंध के बारे में। विद्युत विभव एवं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट है बच्चों। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के मध्य संबंध आपको कई क्वेश्चंस navy airforce में आए हुए अभी मैं सोल्व करवाऊंगा, और आगे भी हो सकता है कि क्वेश्चंस आ जाए, और बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन आता है इस पे बेस्ड। देखिएगा, विद्युत विभव एवं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के मध्य संबंध, क्या संबंध होता है देखते हैं। Relation between relation between electric potential V and electric field intensity E vector, ठीक है, ओके। तो बच्चों मैं कुछ फॉर्मूले लिख रहा हूं, वो सीधे सीधे आपको पता होने चाहिए भाई, है ना। पहला फॉर्मूला क्या है? पहला फॉर्मूला होता है VP, किसी पॉइंट P पे potential minus V infinity is equal to होता है माइनस के इन्फिनिटी से लेके आर तक integration E vector dot D R vector. यानी कि जब अपन किसी चार्ज को कहां से इन्फिनिटी से किसी पॉइंट P तक लेकर के आएंगे जिसका जो स्थिति सदिश है वो आर वेक्टर है, ठीक है ना। किसी निश्चित बिंदु के सापेक्ष या मूल बिंदु के सापेक्ष स्थिति सदिश कितना इस P का आर वेक्टर है। यहां तक अपने को किसी टेस्ट चार्ज क्यू नोट को इन्फिनिटी से लेकर के आना है यहां तक, तो उसके लिए जो फॉर्मूला होता है वो होता है VP minus V infinity is equal to minus infinity to R E vector dot D R vector, जहां पे ई वेक्टर होता है इस पॉइंट पर, इस बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, जिस बिंदु पर अपन टेस्ट चार्ज को लेके आ रहे हैं, ठीक है। ये फॉर्मूला आपको ध्यान में रखना है। और हमें पता है कि v infinity का मान तो कितना होता है जीरो, तो इसलिए फॉर्मूला सीधा सीधा क्या हो जाएगा VP is equal to minus infinity से लेके आर तक E vector dot D R vector. बच्चों क्या क्या फॉर्मूले बन सकते हैं, क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, वो सारे फॉर्मूले मैं कवर करने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है ना। आप देखते जाएं और समझते जाएं। चलिए फिर दूसरा फॉर्मूला बच्चों इसके अंदर जो यूज में आता है बड़ा ही इंपॉर्टेंट, वो क्या आता है, वो आता है जो आपका E होता है वो होता है माइनस का D V upon D R.
ये जब अपन डेरिवेशन करते हैं स्कूल लेवल पे तो तब अपन देखते हैं, ठीक है। ओके, एक जो फॉर्मूला आता है बड़ा ही शानदार फॉर्मूला ई वेक्टर का, वो आता है माइनस का डी वी या d by d x, d v by d x i cap vector की फॉर्म में, d v by d y j cap plus d v by d z k cap. ये फॉर्मूला बड़ा ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इससे रिलेटेड भी कई बार क्वेश्चंस आपसे पूछ लिए जाते हैं। कुल मिला के अगर आपको इलेक्ट्रिक फील्ड दे देवे और पोटेंशियल पूछ ले तो ये वाला फॉर्मूला, और आपको पोटेंशियल दे देवे इलेक्ट्रिक फील्ड पूछ ले तो ये वाला और ये वाला फॉर्मूला आपको यूज में लेना है। कैसे लेना है अभी अपन आगे देखेंगे, तब आपको और चीजें क्लियर हो जाएगी, ठीक है। इसके अलावा बच्चों अगर आपको बोल दे कि विद्युत द्विध्रुव के कारण, विद्युत द्विध्रुव के कारण किसी बिंदु P आर कोमा थीटा पर विभव कितना होता है, यानी कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कितना होता है किसी पॉइंट पी आर थीटा पर, किसकी वजह से, विद्युत द्विध्रुव इलेक्ट्रिक डायपोल की वजह से। मान लीजिए ये इलेक्ट्रिक डायपोल है, यहाँ पे माइनस क्यू चार्ज है, यहाँ पे प्लस क्यू चार्ज है, ये ए बी है, ठीक है, ओके। इसके बीच की जो डिस्टेंस है डायपोल डिस्टेंस वो टू ए है और ये मिड पॉइंट है। और जो पॉइंट आपसे पूछा है point P R comma theta यहाँ पे है, यानी कि आर डिस्टेंस पे और थीटा एंगल पे यहाँ पे कोई पॉइंट है पी। इस पॉइंट पी पे जो पोटेंशियल होता है वी आर कोमा थीटा, उसका फॉर्मूला क्या होता है बेटा, उसका फॉर्मूला होता है K P cos theta upon R square, ठीक है। इसी से अपन वी एक्सिस एक्सियल लाइन पर, एक्सियल लाइन पे पोटेंशियल कैलकुलेट कर सकते हैं। एक्सियल लाइन यानी कि ये लाइन, इस लाइन पे करेंगे तो थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो। जब थीटा की वैल्यू जीरो होगी तो बेटा ये हो जाएगा K P upon R square, अक्षीय रेखा पे, है ना। ओके, निरक्षीय रेखा की बात करें यानी कि वी इक्वेटोरियल की बात करें तो बेटा इक्वेटोरियल या निरक्षीय रेखा पे जो विभव होता है वो कितना होता है भाई, वो होता है आपका K P upon R square. और निरक्षीय रेखा पे थीटा की वैल्यू कितनी होती है 90, तो कॉस 90, और कॉस 90 की वैल्यू कितनी होती है जीरो, इसलिए पूरा हो जाएगा जीरो, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा बिंदुवत आवेश की वजह से विद्युत विभव का फॉर्मूला, बिंदुवत आवेश, ये फॉर्मूले शायद आपको आते होंगे, नहीं आते हैं तो आपको बेटा आने चाहिए, आप कंपटीशन दे रहे हैं, ठीक है ना, ट्वेल्थ क्लास के अंदर पढ़ा है आपने। क्यू के कारण स्मॉल आर दूरी पर, स्मॉल आर दूरी पर विभव, तो वो कितना होता है, V is equal to K Q upon small R होता है, ठीक है। इसके अलावा अगर अपन बात करें गोलीय कोश, या चालक गोले के कारण विभव की, तो वो फॉर्मूला क्या होता है बेटा उसका, वो होता है वी आउट तीन स्थितियों में, गोले के बाहर, गोले के बाहर यानी कि स्फीयर के बाहर, कंडक्टिंग स्फीयर के दो या शेल के दो, शेल या कंडक्टिंग स्फीयर की वजह से, तो वी आउट का फॉर्मूला होता है K Q upon small R. बात करें बच्चों वी सरफेस की तो वो होता है K Q upon capital R. बात करें अगर बच्चों वी इन की अंदर विभव की बात करें तो वो होता है बच्चों क्या, K Q upon capital R. इसका मतलब चालक गोले या गोलीय कोश के केंद्र से लेकर सतह तक विभव का मान एक समान होता है और वो कितना होता है, K Q upon capital R होता है। ठीक है, ओके, समझते जाइए आप लोग, सारी चीजें आपको समझ में आने वाली हैं। ओके, सरिता पायल कह रहे हैं इंग्लिश में। ओके बेटा देखो, अब ऐसा है कि हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मैं सवाल करवा रहा हूं भाई, है ना शिवम, बिल्कुल सवाल करवा रहा हूं, कुछ क्वेश्चंस में बता देता हूं, फिर देखो फटाफट क्वेश्चन सवाल करवाऊंगा, बस ये थोड़े से कुछ और फॉर्मूले में बता देता हूं, उसके बाद में क्वेश्चंस करेंगे अपन, नंबर ऑफ क्वेश्चंस करेंगे खूब सारे, ठीक है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। फिर अपन बात करें बच्चों किसके लिए, अगर अपन बात करें अचालक गोले की, तो अचालक गोले के कारण विभव क्या होता है बेटा, अचालक गोले के कारण विभव, तो बच्चों वो होता है आपका ई, सॉरी ई कह रहा हूं, सॉरी वी आउट जो है वो कितना आता है, K Q upon small R. V S की बात करें तो वो आता है K Q upon capital R. और अगर बात करें वी इन की तो वो कितना आता है, वो आता है K Q upon two R cube bracket के अंदर three R square minus small R square. V in का जो फॉर्मूला आता है बच्चों, वो फॉर्मूला क्या आता है, वो आता है K Q upon two R cube, two capital R cube bracket के अंदर three capital R square minus small R square, जहां पे कैपिटल आर होती है त्रिज्या गोले की और स्मॉल आर होती है केंद्र से उस बिंदु की अंदर, गोले के अंदर उस बिंदु की दूरी, ठीक है ना। जैसे ये गोला है तो इस गोले के अंदर यहाँ पे, यहां से लेके यहां तक की दूरी जो है स्मॉल आर और ये इसकी त्रिज्या होगी कैपिटल आर। ओके, एक केस और इसके अंदर डिस्कस कर लेते हैं अपन क्या, वी सेंटर का। तो प्यारे प्यारे बच्चों वी सेंटर पे स्मॉल आर की वैल्यू कितनी, जीरो, इसकी वैल्यू जीरो करते हैं, K Q upon two R cube into three R square अपन कर लेते हैं। आर स्क्वायर से ये कैंसिल हो जाता है तो ये आता है three by two K Q upon capital R, और ये वैल्यू होती है वी एस की, यानी कि three by two V S. इसका मतलब अचालक गोले के केंद्र पर विभव का मान उसकी सतह पर विभव के मान का डेढ़ गुना होता है, तीन बटा दो गुना होता है। ये कुछ फॉर्मूले हैं, ठीक है ना, इससे रिलेटेड अब अपन कुछ क्वेश्चंस अपन ले लेते हैं, ठीक है। चलिए बच्चों, ओके, चलिए जी क्वेश्चन ले लेते हैं बच्चों, आज के क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं।
ओके, पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन तो आपका जो अपन गाउसियन गाउस लॉ पढ़ रहे थे उसी से रिलेटेड है, आपके सामने है बच्चों क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है? Consider the charge configuration and spherical Gaussian surface as shown in the figure. एक फिगर दिया हुआ है, यहाँ पे Q1 charge है, यहाँ पे माइनस Q1 charge है और यहाँ पे बच्चों Q2 charge है, ठीक है। Okay, when calculating the flux of the electric field over the spherical surface, the electric field will be due to। आपसे बोला है कि ये एक गाउसियन सरफेस है, ध्यान से सुनिएगा बेटा, है ना, ये एक गाउसियन सरफेस है। ये क्या है? Gaussian surface. इसके अंदर एक चार्ज रखा हुआ है Q1 plus का, एक चार्ज रखा है माइनस का Q1 और एक बाहर चार्ज रखा हुआ है Q2 plus का। आपसे बोला है कि यहां पे जो विद्युत क्षेत्र है वो विद्युत क्षेत्र किस किस वजह से होगा? Q1 Q2 की वजह से होगा, या Q1 plus Q1 minus Q1 की वजह से होगा, या ओनली Q2 की वजह से होगा, किसकी वजह से होगा वो आपसे पूछा है। क्वेश्चन समझ में आया? देखो यहां पे दो तरह से क्वेश्चन बनते हैं बच्चों। ऐसे क्वेश्चन वो क्वेश्चन होते हैं जो थोड़ा सा धोखा दे सकते हैं आपको। यहां पे अगर यही क्वेश्चन ऐसे पूछा होता कि जो विद्युत फ्लक्स है वो किस किस आवेश की वजह से होगा तो आंसर अलग होता, और यही क्वेश्चन अगर आपसे पूछा है कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कौन कौन से आवेश की वजह से होगी तो आंसर अलग होगा। बातें समझ में आ रही? स्पीड ले तो नहीं हो रहा है? सारी चीजें समझ में आ रही है? बढ़िया समझ में आएगा बच्चों, आप लोग थोड़ा सा सब्र करें, ठीक है ना, थोड़ा सा समझने की कोशिश करें चीजों को, और कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं कमेंट पढ़ूंगा आपके और आपके आंसर्स देने की कोशिश करूंगा। बच्चों मैं ये मान के चलता हूं कि आप लोगों ने ट्वेल्थ क्लास पढ़ के आए हैं, आपको फॉर्मूले लर्न होंगे और वो फॉर्मूले मैंने रिवाइज भी करा दिए। अब यहाँ पे डिराइव करना तो पॉसिबल नहीं है, ठीक है ना, इसलिए मैंने सीधे सीधे फॉर्मूले लिखाए हैं और फिर उन पे बेस्ट क्वेश्चन करवाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए जी, ओके बेटा, तो यहाँ पे आप मुझे इसका आंसर दीजिए बच्चों कि विद्युत क्षेत्र कौन कौन से आवेश की वजह से होगा, Q1 की वजह से होगा या माइनस Q1 की वजह से होगा या Q2 की वजह से होगा। आपके ऑप्शंस Q2 की वजह से, ओनली द पॉजिटिव चार्ज यानी कि ओनली पॉजिटिव चार्ज Q1 की वजह से, और पॉजिटिव चार्ज तो Q2 भी है, Q2 की वजह से, ऑल द चार्जेस सभी चार्ज की वजह से, या प्लस Q1 और माइनस Q1 की वजह से होगा। तो ऑप्शन बताइए बच्चों, इसका आंसर दीजिए भाई। ओके, मनोज शेखावत कह रहे हैं सी, हर्ष चौधरी, ओके हर्ष चौधरी आंसर दो भाई। साहिल पवार कह रहे हैं सी, अमित राव कह रहे हैं डी, ठीक है भाई। रामेश्वर निषाद ए, ठीक है, किसी का ए आ रहा है, किसी का डी आ रहा है, ठीक है, देख लेते हैं। दीपक सैनी आप कह रहे हैं सी, सी यानी कि सभी चार्जेस की वजह से, ठीक है भाई दीपक, अभी देखते हैं। रामेश्वर निषाद ए कह रहे हैं, ओके।
साहिल पवार कह रहे हैं सी, ठीक है भाई साहिल। संजय सैनी कह रहे हैं सी, एस के शर्मा डी, सरिता पायल कह रहे हैं ए, सुमित आर्या डी, गजेंद्र तेतरवाल सी। अब बच्चों सुनो, देखो मैंने आपको हिंट दिया था कि अगर आपसे फ्लक्स पूछा होता ना तो गाउस के नियम के अनुसार जो फ्लक्स होता है वो गाउसियन सरफेस के बाहर उपस्थित आवेश पे निर्भर नहीं करता, तो फ्लक्स ओनली Q1 प्लस Q1 और माइनस Q1 की वजह से होता। होता कितना वो अलग बात है, जीरो होता या कितना होता वो अलग बात है, लेकिन सिर्फ इन चार्जेस की वजह से होता। लेकिन अगर विद्युत क्षेत्र की बात करें तो बच्चों विद्युत क्षेत्र इन आवेशों की वजह से भी विद्युत क्षेत्र होगा, बिल्कुल होगा, इन आवेशों की वजह से भी विद्युत क्षेत्र होगा और इस आवेश की वजह से भी विद्युत क्षेत्र होगा, क्योंकि विद्युत क्षेत्र क्या होता है, आवेश के चारों ओर का क्षेत्र, यानी कि जहां पे भी आवेश है तो उस आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र तो होगा ही होगा। इसका मतलब सभी चार्जेस की वजह से, all the charges, option C होगा। बच्चों जिसका ऑप्शन सी नहीं आया था वो एक बार वापस से टटोले इस क्वेश्चन को और आगे से इस टाइप के क्वेश्चन गलत नहीं करे। इसी के अंदर अगर आपसे ये बोला होता कि electric flux will be, electric flux अगर पूछा होता तो फिर आपका आंसर सही होता कौन सा, डी, यानी कि Q1 प्लस Q1 और माइनस Q1 की वजह से। ठीक है, आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है, अभी अभी जो बताया था उसी टाइप का क्वेश्चन आ गया। आपसे बोला है shown below is distribution of charge, आवेश का वितरण आपको दिया हुआ है। ये देखो दिख रहा होगा आपको, थोड़ा सा और बड़ा कर लेता हूं इसको, है ना। चलिए जी, ओके बेटा, आपसे बोला है ये गाउसियन सरफेस है, इसके अंदर यहाँ पे प्लस क्यू चार्ज रखा हुआ है, इसके अंदर फिर से प्लस क्यू चार्ज रखा हुआ है, एक छोटा सा सरफेस बना दिया, एक छोटा सा सरफेस यहाँ पे है जिसके अंदर भी प्लस क्यू चार्ज रखा हुआ है, है ना, आवेश रखा हुआ है। The flux of electric field due to these charges through the surface capital S is, इस सरफेस, ये वाली जो सरफेस है ना ये एस है, इस सरफेस एस से जो पासिंग फ्लक्स होगा, जो इससे निर्गत फ्लक्स होगा वो कितना होगा। आपके ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पे है बच्चों, जल्दी से आंसर दो, देके फटाफट आंसर दो बेटा, है ना। ओके, साहिल पवार का आंसर भी आ रहा है भाई, धीरज कुमार का भी आ रहा है, सरिता पायल भी, ओके, एस के शर्मा भी आ रहा है, यानी कि लगभग सबका बी आ रहा है। पीछे इसका कॉन्सेप्ट मैंने बता दिया था, उसी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है, है ना। ओके बच्चों, जाट सरकार बी, ओके भाई जाट सरकार, सतीश पाल का भी, बी, यानी कि सबका भी आ रहा है। अरे सी भी आ रहा है, ओहो सी आ रहा है यहाँ पे दीपेंद्र शर्मा का। ये क्या कह रहे हैं नरेंद्र, क्या कह रहे हैं, दो समान धात्विक प्लेटों को धनावेश Q1 व Q2 दिए गए हैं, दोनों प्लेटों को निकट लाकर सी धारिता का समांतर प्लेट संधारित्र। बेटा आप एक बार है ना, मैं संधारित्र इसके जस्ट बाद में स्टार्ट करूंगा, तब आप संधारित्र से रिलेटेड क्वेश्चन पूछेगा। अभी इससे रिलेटेड ये जो क्वेश्चन करवा रहा हूँ वो क्वेश्चन के आंसर दो, या इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो वो पूछो यार, है ना, ठीक है।
चलिए जी आगे बढ़े बच्चों, आगे बढ़ते हैं। तो इसका आंसर दिया है बी। देखो बच्चों मैंने अभी अभी बताया था कि अगर विद्युत क्षेत्र पूछा होता तो इस आवेश की वजह से भी होता है, इसकी वजह से, इसकी वजह से, सबकी वजह से होता है, लेकिन विद्युत फ्लक्स पूछा है तो केवल गाउसियन सरफेस से एनक्लोज्ड चार्ज की वजह से ही होगा, यानी कि केवल इस आवेश और इस आवेश की वजह से होगा। तो सिग्मा क्यू या समीशन क्यू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, क्यू प्लस क्यू यानी कि टू क्यू, है ना। तो फाई बराबर क्या होता है, समीशन क्यू यानी कि two Q upon epsilon naught, two Q upon epsilon naught यानी कि बी ऑप्शन, ठीक है। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। इसे जस्ट आगे नरेंद्र आप टेंशन मत लीजिए, कैपेसिटी स्टार्ट करने वाले हैं अपन, है ना, उस टाइम आपकी प्रॉब्लम दूर करेंगे। चलिए जी क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन है a charge capital Q is enclosed by a Gaussian spherical surface. एक गाउसियन स्फेरिकल सरफेस आपको दिया हुआ है, एक गोलाकार गाउसियन पृष्ठ दिया हुआ है, ठीक है, और एक कैपिटल क्यू इस गोले से एनक्लोज्ड है, ओके, और इसकी रेडियस जो है वो आर है, ठीक है भाई। आपसे बोला है if the radius is doubled, इस गाउसियन सरफेस की रेडियस को डबल कर दें तो आउटवर्ड इलेक्ट्रिक फ्लक्स कितना होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इसी क्वेश्चन में एक क्वेश्चन और बताऊंगा अभी मैं, देखना आपको। पहले तो इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए आप। ये airforce में आया हुआ क्वेश्चन है, है ना, airforce 2011 में एक्स ग्रुप में आया हुआ क्वेश्चन है बच्चों, इसका आंसर दीजिए। मनोज शेखावत कह रहे हैं डी, ठीक है, मीनू सैनी डी, ठीक है, साहिल पवार कह रहे हैं डी, ठीक है भाई, ओके। जितेंद्र बिल्कुल आप airforce में बिल्कुल जाएंगे, हमारी बेस्ट विशेज आपके साथ में है। Thank you Aman Singh. Okay बेटा इसका आंसर दो भाई, इसका आंसर दो। रोहितास कह रहे हैं डी को लॉक कर दें, ठीक है। एस के शर्मा भी डी कह रहे हैं, ओके भाई। मतलब लगभग लगभग सबका यानी कि 90% स्टूडेंट्स का आंसर डी आ रहा है, रिमेन द सेम, और बिल्कुल सही भी है, क्योंकि गाउस के नियम के अनुसार जो गाउसियन पृष्ठ से गुजरने वाला फ्लक्स होता है वो उस गाउसियन पृष्ठ की ज्यामिति पर निर्भर नहीं करता है, यानी कि the flux according to Gauss law does not depend on the geometry of Gaussian surface, है ना। ओके बेटा, यहाँ पे आवेश के बारे में कुछ नहीं कहा, आवेश तो क्यू ही है, इसकी त्रिज्या आप चाहे डबल कर दो तो भी इसमें आवेश तो क्यू ही रहेगा, तो इससे एनक्लोज्ड फ्लक्स पहले भी कितना था क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट, अब भी कितना होगा क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट, यानी कि रिमेन द सेम. लेकिन ध्यान से सुनना, अब जो मैं बात बता रहा हूं जहां पे कंफ्यूजन हो सकती है, जहां पे गच्चा खा सकते हो आप लोग। देखो क्वेश्चन में अगर ये बोलते कि गाउसियन सरफेस से एनक्लोज चार्ज आपको दिया हुआ हो क्वेश्चन में, तो चार्ज दिया हुआ है तो फ्लक्स कैलकुलेट करने के लिए सीधा सीधा अपने को गाउस लॉ ही की याद आएगी, गाउस लॉ ही लगाएंगे। और गाउस लॉ जब लगाएंगे बेटा जी तो फाई बराबर हो जाएगा summation Q upon epsilon naught. तो क्यू तो क्यू ही रहेगा, यानी कि वहां पे गाउस लॉ लगाना है। तो चार्ज क्यू दे देवे तो चाहे इस रेडियस को डबल कर दे, चाहे हाफ कर दे, चाहे फोर टाइम्स कर दे, चाहे कुछ भी कर दे, फ्लक्स की वैल्यू चेंज नहीं होगी, पहली बात। दूसरी बात, आपको चार्ज क्यों नहीं देवे और सीधा गाउसियन सरफेस दे देवे, नाम बोल देवे गाउसियन सरफेस, तो भी आपको गाउस लॉ ही लगाना है, तब भी जो है फ्लक्स में कोई फर्क नहीं पड़ना है। लेकिन अगर आपको आवेश क्यों नहीं दिया हुआ हो, है ना, और आपको गाउसियन भी नहीं दिया हुआ हो, सीधा स्फेरिकल सरफेस दिया हुआ हो, किस तरह से आपको क्वेश्चन ऐसे देवे बच्चों, ध्यान से सुनना मेरी बात, आपको क्वेश्चन देवे कि कोई एक गोलाकार पृष्ठ है, है ना, इस गोलाकार पृष्ठ से पासिंग जो फ्लक्स है वो कितना है, फाई है। आपको नहीं बोला है कि ये गाउसियन सरफेस है, पहली बात। आपसे ये भी नहीं बोला है कि इसके अंदर कोई चार्ज है, दूसरी बात, क्योंकि चार्ज दिया है और फ्लक्स दिया है, इसका मतलब वहां पे फ्लक्स गाउस नियम की सहायता से ही करेंगे। लेकिन ना तो चार्ज दिया हुआ है और ना ही आपको गाउसियन सरफेस दिया हुआ है, सीधा सीधा ये दिया हुआ है कि एक आर त्रिज्या का, ध्यान से सुनना मेरी बात, एक आर त्रिज्या का कोई गोलाकार पृष्ठ है जिससे पासिंग, जिससे निर्गत फ्लक्स, जिससे एसोसिएटेड जो फ्लक्स है, जिससे लिविंग जो फ्लक्स है वो फाई है। यदि इस गोलाकार पृष्ठ की त्रिज्या को दुगुना कर दिया जाए, यानी कि टू are कर दिया जाए, तो अब फ्लक्स कितना होगा? प्यारे प्यारे बच्चों, ना तो आवेश दिया हुआ है यहां पे और ना ही यहां पे गाउस वर्ड दिया हुआ है, गाउसियन सरफेस वर्ड दिया हुआ है। इसका मतलब यहां पे गाउस लॉ आपको अप्लाई नहीं करना है। सिर्फ फ्लक्स के बारे में पूछा है तो फ्लक्स की परिभाषा यहां पे लगानी है। बातें समझ में आ रही है? समझते जाना बेटा, जहां पे कंफ्यूजन हो सकता है, जहां पे सही आते हुए भी आप क्वेश्चन गलत कर सकते हो, वो चीज बताने की कोशिश कर रहा हूं मैं। तो यहां पे अगर, अगर आपको इस तरह से दे देवे तो बेटा जी उस कंडीशन में आपको phi is equal to sigma Q upon epsilon naught नहीं लगाना है, क्योंकि आवेश के बारे में जानकारी नहीं है। तो यहां पे आपको लगानी होगी परिभाषा। फ्लक्स की परिभाषा क्या है? सॉरी, फ्लक्स की परिभाषा कहती है आपसे कि फाई इज इक्वल होता है ई इंटू ए, यही तो परिभाषा है, है ना। फाई बराबर होता है ई इंटू ए। ई के बारे में कुछ नहीं कहा, इसका मतलब ई तो कांस्टेंट हो गया, लेकिन आर के बारे में कहा है। आपको पता है गोले का क्षेत्रफल क्या होता है भाई, four pi capital R square होता है। ई के बारे में कुछ नहीं कहा, इसका मतलब ई तो कांस्टेंट है, फोर पाई कांस्टेंट है, मतलब फाई समानुपातिक क्या हो जाएगा, आर स्क्वायर. अगर त्रिज्या को डबल कर रहे हैं इसी केस में तो फ्लक्स जो है वो कितना हो जाएगा, चार गुना हो जाएगा। त्रिज्या को आधी कर रहे हैं तो फ्लक्स कितना हो जाएगा, वन फोर्थ टाइम्स हो जाएगा। बातें समझ में आई? ये क्वेश्चन आपको समझ में आया बेटा जो मैंने अभी अभी बताया है आपको? ऐसा क्वेश्चन अगर दे दे तो फिर आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अरे बातें समझ में आ रही है बच्चों, सबको समझ में आ रही है?
अजीत चौहान, दीपक सैनी, साहिल पवार, नरेंद्र चौधरी, बेटा आपको समझ में आ रही है क्या बातें, है ना? अगर इस टाइप का क्वेश्चन दे दे, आपको आवेश नहीं दिया हुआ हो क्वेश्चन में और आपको जो है गाउसियन सरफेस नाम का वर्ड नहीं दिया हुआ हो, तो उस कंडीशन में आप परिभाषा लगाएंगे और परिभाषा से आंसर आपका चेंज हो जाएगा। क्लियर हुआ? चलिए जी आगे बढ़ते हैं। ओके नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखिएगा। ओके बेटा जी, ये भी बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। आपको दिया हुआ है the electric field in a certain region is acting radially outward and is given by E is equals to A R. आपसे बोला है कि एक कोई स्फीयर है, एक कोई गोला है, ठीक है ना, ये कोई गोला है, इस गोले के क्षेत्र में जो विद्युत क्षेत्र है वो दिया हुआ है आपको कितना बेटा जी, E की वैल्यू है ए आर, यानी कि E की वैल्यू वेरिएबल है, किस पे निर्भर कर रही है, आर पे, ठीक है। Okay, A charge contained in a sphere of radius A centered at the origin of the field, यानी कि आपको दिया हुआ है कि एक चार्ज जो है वो यहां पे रखा हुआ है, एक charge contained in a sphere of radius A centered, centre पे है एक चार्ज क्यू रखा हुआ है, ठीक है, origin of the field, then charge will be given by, यानी कि ये जो आवेश है इस आवेश का मान क्या होगा। बेटा जी आपको आवेश ज्ञात करना है, ई आपको दिया हुआ है ए आर, ठीक है। अब आपसे पूछा है कि इस आवेश का मान कितना होगा। इजी क्वेश्चन है, बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है, आप लोग करने की कोशिश करें। क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं आया? आपको एक पृष्ठ दिया हुआ है, गोलाकार पृष्ठ, उसके अंदर विद्युत क्षेत्र का मान दिया हुआ है ई बराबर ए आर, यानी कि ई का मान आर पे निर्भर कर रहा है, ठीक है, ओके। और फिर आपको दिया हुआ है क्यू का मान ज्ञात करना है आपको, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को करने की कोशिश कीजिए, आपके ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पे हैं, फटाफट करने की कोशिश कीजिए और आंसर दीजिए बच्चों। ओके एस के शर्मा, इसका आंसर दो देखिए बच्चों, बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। मैंने आपको एक फंडा बताया हुआ है कि फाई जो होता है, I am sorry I am sorry phi जो होता है बेटा वो होता है one integration E vector dot D S vector या D A vector is equal to summation Q upon epsilon naught. बस ये फॉर्मूला यहाँ पे अप्लाई करना है, आपका आंसर आ जाएगा ऑटोमेटिकली, ठीक है। करें क्या, करते हैं, देखो कैसे करें इस क्वेश्चन को, ध्यान से देखना बेटा, है आसान सा क्वेश्चन है। यहाँ पे फाई बराबर हो जाएगा आपका, ई की वैल्यू कितनी है, ई की वैल्यू है ए आर, डी एस की वैल्यू कितनी है, डी एस की वैल्यू हो जाएगी ए आर ही ले ले, ई इंटू ए ले ले, फाई की वैल्यू अगर पूरा कंप्लीट सरफेस से पासिंग फ्लक्स पूछा है तो, तो उस कंडीशन में क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा सीधा सीधा क्या, phi is equal to.
Phi is equals to E into A is equals to Q upon epsilon naught. E की वैल्यू क्या है? E की वैल्यू है ए आर, ये लीजिए ए आर, ठीक है। इसकी वैल्यू कितनी है? इसकी ए की वैल्यू, ए की वैल्यू है गोले का क्षेत्रफल यानी कि फोर पाई आर स्क्वायर, यही होगा। Okay, is equal to Q upon epsilon naught. बच्चों यहां से आपसे क्यू पूछा है तो क्यू की वैल्यू क्या हो जाएगी? ये हो जाएगी four pi epsilon naught A into R की क्यूब। अब बच्चों आर की वैल्यू कितनी है आपसे बोला हुआ, देखो इसकी जो त्रिज्या है वो कितनी दी हुई है, देखो देखें त्रिज्या दी हुई है आपसे, English वाले में देखिएगा, electric field in a circuit outward and given by this a charge in contain a sphere of radius a, यानी कि इसकी रेडियस जो है वो कितनी दी हुई है, ए दी हुई है। तो यहाँ पे आप बच्चों इसमें आर की जगह क्या प्लेस कर दोगे, आर की जगह आप प्लेस कर दोगे ए, तो four pi epsilon naught A A की पावर क्यूब, यानी कि कौन सा ऑप्शन मिल रहा है बच्चों, four pi epsilon naught A A की पावर क्यूब, यानी कि बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, आसान सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपका, इन अ रीजन, एक क्षेत्र में, एक स्पेस में, the intensity of electric field is given by E vector. E vector की वैल्यू आपको दी हुई है, है ना। Okay, flux through surface, surface S vector की वैल्यू दी हुई है, तो आपको फ्लक्स कैलकुलेट करना है, आपको फ्लक्स कैलकुलेट करना है। ई वेक्टर आपको दिया हुआ है बच्चों, है ना, और आपसे ए वेक्टर दिया हुआ है, एस वेक्टर, एस वेक्टर दिया हुआ है बच्चों। वही फॉर्मूला है सीधा सीधा, अभी भी मैंने बताया आपको कि जब ई और एस सीधा सीधा दिया हो तो फाई बराबर हो जाएगा ई इंटू एस, अभी अभी पिछले क्वेश्चन में किया था, लेकिन वेक्टर की फॉर्म में हो तो E vector dot S vector, dot कर दीजिए ई का और एस का, डॉट करेंगे ना बच्चों तो क्या होगा बेटा, देखो यहाँ पे आई कैप का आई कैप के साथ डॉट तो हो जाएगा वन, जे कैप का आई कैप के साथ जीरो, के कैप का आई कैप के साथ डॉट कितना हो जाएगा जीरो, तो टू का सीधा सीधा टेन के साथ डॉट कर देंगे, आंसर आ जाएगा ट्वेंटी। ठीक है, ये तो पीछे की क्लास के क्वेश्चन थे फ्लक्स से रिलेटेड। आज जो अपन ने पढ़ा है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आप देखिएगा। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है, देखिएगा और आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन है, an electric dipole is placed in an electric field generated by a point charge. एक बिंदुवत आवेश की वजह से उत्पन्न विद्युत क्षेत्र के अंदर एक विद्युत द्विध्रुव रखा हुआ है, एक विद्युत द्विध्रुव रखा हुआ है, लेकिन वो विद्युत द्विध्रुव कैसे रखा हुआ है बच्चों, कौन से विद्युत क्षेत्र में रखा हुआ है, एक बिंदुवत आवेश की वजह से उत्पन्न विद्युत क्षेत्र के अंदर रखा हुआ है। तो आपके ऑप्शंस क्या क्या होंगे कि the net electric force on the dipole must be zero, यानी कि डायपोल पे जो विद्युत बल लगेगा वो जीरो होना ही चाहिए, है ना, मस्ट बी जीरो। दूसरा, the net electric force on the dipole may be zero, हो सकता है जीरो हो। तीसरा, the torque on the dipole due to the field must be zero, यानी कि विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का मान जीरो होना चाहिए, जरूरी। और चौथा option, the torque on the dipole due to field may be zero, torque zero हो सकता है।
कैसे, क्वेश्चन क्या है देखिएगा। एक बिंदुवत आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र है। बिंदुवत आवेश के कारण जो विद्युत क्षेत्र होता है वो जैसे जैसे दूरी बढ़ती है वैसे वैसे क्या होता है बच्चों, वैसे वैसे विद्युत क्षेत्र भी बढ़ता जाता, घटता जाता है। जैसे जैसे दूर जाएंगे विद्युत क्षेत्र घटता जाएगा, ऐसे ही होगा, इस तरह का विद्युत क्षेत्र होगा। देखो विद्युत बल रेखाओं के बीच की दूरियां जो है वो क्या हो रही है, बढ़ रही है, तो यहाँ पे विद्युत क्षेत्र कम होगा। अब इस विद्युत क्षेत्र के अंदर कोई डायपोल कैसे भी रखा हुआ है, मान लो ऐसे रखा हुआ है। अब ये जो डायपोल रखा हुआ है यहाँ पे माइनस क्यू, यहाँ पे प्लस क्यू रखा हुआ है। अब बच्चों विद्युत क्षेत्र के कारण देखो विद्युत क्षेत्र अलग अलग होगा, तो एक विद्युत क्षेत्र के कारण यहाँ पे बल होगा F is equal to क्या, क्यू ई वन, और इसके कारण जो विद्युत बल होगा वो होगा F is equal to Q E two, क्योंकि विद्युत क्षेत्र अलग अलग होगा। अरे बिंदुवत आवेश के कारण जो विद्युत क्षेत्र होता है वो क्या होता है, परिवर्ती विद्युत क्षेत्र होता है ना, कांस्टेंट नहीं होता। तो इसलिए यहां पे क्या होगा, विद्युत बल अलग अलग है। अब विद्युत बल अलग अलग है, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यह हुआ कि विद्युत बल का मान तो कभी जीरो हो ही नहीं सकता, परिणामी विद्युत बल का मान कभी भी जीरो नहीं हो सकता, यानी कि the electric force must be zero, नहीं बिल्कुल नहीं। इलेक्ट्रिक फोर्स में भी जीरो ये भी नहीं हो सकता, क्योंकि बल तो कभी जीरो हो ही नहीं सकता, है ना, क्योंकि डायपोल में दोनों आवेश दूर दूरी तो होते हैं, तो इनका बल परिमाण में समान नहीं है, इसलिए जीरो नहीं हो सकता। The torque on the dipole must be zero, नहीं, जरूरी नहीं है। क्यों? क्योंकि यहां पे ये दोनों फोर्सेज जो है ना वो इक्वल नहीं है, अपोजिट तो है लेकिन इक्वल नहीं है, इस वजह से मस्ट बी जीरो ये जरूरी नहीं है। अच्छा, the torque on the dipole due to field may be zero, हाँ जीरो हो सकता है, यानी कि ऑप्शन कौन सा होगा, डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आई बात समझ में? चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। ओके बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सिंपल सा क्वेश्चन है, बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है, आप लोग खुद ट्राई करेंगे इसको। क्वेश्चन है, एज्यूम दैट, आपको मानना है कि an electric field E vector is equal to thirty x square i cap, विद्युत क्षेत्र दिया हुआ है, आई कैप मतलब एक्स अक्ष की दिशा में, ई वेक्टर आपको दिया हुआ है thirty x square i cap, ठीक है, exist in space, okay, then the potential difference V A minus V O, ये कितना होगा, where V O is the potential at the origin and V A the potential at x equal to, V A जो है वो पोटेंशियल है कहां पे, एक पॉइंट पे जिसपे जो डिस्टेंस है वो कितनी है, टू मीटर है वी ए, ठीक है, इज ओके। अब आपको जो है V A minus V O calculate करना है, ये पोटेंशियल मान लो वी है ना, ओके, आपको ये चीजें दी हुई है, V A minus V O calculate करना है। बच्चों जब आपको इलेक्ट्रिक फील्ड दिया हुआ हो और विद्युत विभवांतर आपसे पूछे तो एक फॉर्मूला मैंने आपको बताया था, चलो मैं फॉर्मूला बता देता हूं, उसके बाद में आप लोग खुद ट्राई कीजिए, देखें आपका आंसर आता है कि नहीं आता है। फॉर्मूला आता है, मैंने आपको बताया था V P minus V infinity is equal to minus infinity से लेके आर तक E vector dot D R vector. General formula ये आप याद रखिए, इसके बेसिस पे सारे क्वेश्चन हो जाएंगे। अब देखो कैसे।
यहाँ पे VP की जगह VA है, माइनस वी इंफिनिटी की जगह VO है, is equal to minus के। देखो P से infinity, VP minus V infinity होता था तो इंफिनिटी से आर करते थे, यहाँ पे VA माइनस VO है तो कहां से कहां तक करेंगे, O से लेके A तक करेंगे, O से लेके A तक करेंगे। इसका मतलब O, O यानी कि ओरिजिन, ओरिजिन यानी कि आर की वैल्यू कितनी है जीरो, और A, A यानी कि यहाँ पे वैल्यू कितनी है, देखो दो सेंटीमीटर पे था ना, दो मीटर पे था, यानी कि यहाँ पे आर की वैल्यू कितनी है ए पे बेटा, ये है दो। ये बात समझ में आ गई, ठीक है। ई वेक्टर, ई वेक्टर की वैल्यू कितनी है, ई वेक्टर की वैल्यू है आपकी thirty x square I cap, ठीक है, डॉट डी आर वेक्टर। अब यहां पे ओनली एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में है तो क्या हो जाएगा, D X vector, D X vector कर लो, तो यहां पे वेक्टर यानी कि डायरेक्शन एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में ही है तो डी एक्स आई कैप कर लूं मैं, ठीक है, ओके जी। इसकी वैल्यू तो कितनी हो जाएगी वन, तो सीधा सीधा यहां पे आपके पास ये आंसर आएगा। अब बच्चों इसको कैलकुलेट करो तो ये हो जाएगा V A minus V O. यहाँ पे ये लिमिट का जरूर ध्यान रखना आपको, इससे कंपेयर करते हुए ए से ओ तक यानी कि V A minus V O कर रहे हैं तो ओ टू ए तक जाना है, यानी कि ओरिजिन से उस पॉइंट तक, ठीक है, ओके। ये हो जाएगा जीरो से दो तक, और यहाँ पे देखो आई डॉट आई तो वन हो गया बेटा, ये थर्टी को बाहर ले लीजिए, अंदर बचेगा x square d x. X square d x का आप इंटीग्रेशन कर सकते हो आराम से, क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा V A minus V O. इसी टाइप का क्वेश्चन एक आप खुद कर लेंगे। अच्छा माइनस भी आता है बच्चों, आई एम सॉरी माइनस आता है, ये रहा माइनस, तो यहाँ पे माइनस तो आएगा ही, माइनस का थर्टी है ना, ओके। इसका क्या होगा बेटा, एक्स क्यूब अपॉन थ्री, और कहां से कहां तक, जीरो से टू तक, ठीक है, ओके। अब इसको आप कैलकुलेट कर लीजिए तो वी ए, ध्यान रखना V O minus V A पूछा होता तो अलग आंसर होता, और V A minus V O पूछा तो अलग आंसर होगा। तो ये हो जाएगा माइनस का थर्टी, और यहाँ पे x की जगह अपन पुट कर देते हैं क्या, टू, टू की पावर थ्री, टू थ्री को तो बाहर ले ले, टू की पावर थ्री, टू की पावर थ्री का मतलब हो गया एट, ये लीजिए एट, ये कितना हो जाएगा बेटा टेन, यानी कि माइनस का एट्टी और वोल्ट, माइनस का एट्टी वोल्ट। कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन होगा आपका सी। लेकिन यही क्वेश्चन अगर आपसे पूछा होता क्या V O minus V A, तो यहां पे लिमिट क्या लगती है, टू से जीरो, ये ध्यान रखना है, इसीलिए मैं मैंने ये क्वेश्चन करवाया है आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग खुद करें। क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है भाई, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है और एग्जाम में आया हुआ है, आपके airforce 2013 में आया हुआ क्वेश्चन है। क्या है, टू चार्ज, दो आवेश दिए हुए हैं, प्लस क्यू और minus Q, are situated at a certain distance, एक निश्चित दूरी पर रखे हुए हैं, at the point exactly midway, यानी कि इन दोनों पॉइंट के बिल्कुल बीच में बोथ आर जीरो, यानी कि क्या जीरो होगा इनके बारे में आपसे पूछा है। क्वेश्चन की फ्रेमिंग कर देता हूं फिर आप आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन की फ्रेमिंग ये है कि कोई दो आवेश है, सॉरी आई एम सॉरी।
कोई दो आवेश है, ठीक है ना, एक यहाँ पे है प्लस क्यू आवेश और एक यहाँ पे है माइनस क्यू आवेश। प्लस क्यू और माइनस क्यू आवेश दिए, इसका मतलब विद्युत द्विध्रुव ये जरूरी नहीं है, है ना, इनके बीच की दूरी के बारे में कुछ नहीं कहा गया। विद्युत द्विध्रुव केवल तब होता है जब इनके बीच की दूरी जो होती है वो अति अल्प होती है, ठीक है, ओके। चलिए बच्चों, तो यहां पे बेटा जी प्लस क्यू माइनस क्यू दिया हुआ है, इसके ठीक मध्य बिंदु पर, मान लो ये बिंदु ए है, ये बिंदु बी है, इसके ठीक मिड पॉइंट पर आपसे बोला है कि क्या होगा, विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र और विद्युत विभव दोनों जीरो होंगे, या विद्युत क्षेत्र जीरो होगा लेकिन विद्युत विभव जीरो नहीं होगा। तीसरा ऑप्शन विद्युत क्षेत्र जीरो नहीं होगा लेकिन विद्युत विभव जीरो होगा, और चौथा ऑप्शन ना तो विद्युत विभव और ना ही विद्युत क्षेत्र जीरो होगा। बताइए, देखिए फटाफट दीजिए आंसर इसका बेटा जी। रामेश्वर निषाद, लिमिट आपको समझ में नहीं आई क्या? चलो अभी देख लेते हैं अपन, है ना, पहले इसका आंसर दो। बिल्कुल इसके जस्ट बाद में मैथ्स की क्लास है भाई, ठीक है, ओके हर्ष, इसके बाद में क्लास होगी मैथ्स की। इसका आंसर दो भाई जल्दी फटाफट देखें। नरेंद्र बिल्कुल देंगे आंसर। देखो बेटा नरेंद्र, एक आपसे रिक्वेस्ट मान लो या आपके लिए सबके लिए मैं आपको एक बात बताऊं बेटा, एक्चुअल में देखो होता क्या है, जो टॉपिक चल रहा होता है ना उस टॉपिक से रिलेटेड आप क्वेश्चन पूछा करें एक तो, है ना, उससे क्या होता है आपका भी फायदा होगा, जो दूसरे बच्चे क्लास अटेंड कर रहे हैं उनका भी फायदा होगा, सबका फायदा होगा। लेकिन बीच में जैसे मान लो टॉपिक कोई चल रहा है, जैसे ये इसके जस्ट बाद में कैपेसिटर आने वाला है, अब आपने कैपेसिटर के बारे में क्वेश्चन पूछा तो वो अगर मैं बताने लग जाऊँ तो पूरे कैपेसिटर के बारे में बताना पड़ेगा, है ना, और फिर उसका आंसर देना पड़ेगा, तो क्या है कि थोड़ा सा लेंथी हो जाएगा और ये चीज़ें छूट जाएगी, है ना, इस वजह से। बाकी और कुछ नहीं है, बाकी सब आंसर देंगे नरेंद्र, आप हताश नहीं होइए, आप टेंशन मत लीजिए, ठीक है भाई नरेंद्र। चलिए आएंगे बिल्कुल आलोक, अभी आ रहे हैं संजय सर। चलिए इसका आंसर तो देखिए बेटा जी, तो इसका आंसर क्या होगा, देखो इस बिंदु ओ पर प्लस क्यू आवेश की वजह से विद्युत क्षेत्र होगा प्लस आवेश से दूर, यानी कि इस साइड में, माइनस क्यू आवेश से दूर के पास में, यानी कि इधर। इसका मतलब E1 भी इधर होगा, प्लस क्यू आवेश की वजह से भी E2 भी इधर होगा, E1 vector E2 vector, यानी कि E नेट जो होगा EO वो क्या होगा E1 प्लस E2, ये कभी भी जीरो नहीं होगा। लेकिन विभव की बात करें तो जितना विभव इस पॉजिटिव चार्ज की वजह से होगा उतना ही विभव इस नेगेटिव चार्ज की वजह से होगा, लेकिन ये होगा पॉजिटिव और ये होगा नेगेटिव, तो ओवरऑल V का वैल्यू कितनी हो जाएगी जीरो, यानी कि विभव तो जीरो होगा लेकिन विद्युत क्षेत्र जीरो नहीं होगा, विद्युत क्षेत्र शून्य नहीं, विद्युत क्षेत्र शून्य नहीं होगा लेकिन विभव शून्य होगा, यानी कि सी ऑप्शन, सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इससे आगे के क्वेश्चंस अपन बच्चों कल करेंगे, ठीक है। ऑल द वेरी बेस्ट, पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। आई होप कि आपको चीज़ें समझ में आ रही होगी बेटा। कल भी अपन जो है पोटेंशियल और इलेक्ट्रिक फील्ड यानी कि विभव और विद्युत क्षेत्र के बारे में कुछ क्वेश्चंस करेंगे, है ना, और क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। तो।
इन क्वेश्चंस को करने के लिए आप एक बार फिर फॉर्मूले जो हैं विद्युत क्षेत्र विद्युत विभव से संबंधित जितने भी फॉर्मूले हैं वो आप लोग पढ़ के आइएगा, ठीक है ना। कल और आगे बातचीत करेंगे। Okay, all the very best, thank you, have a nice day.